नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन कोस्ट गार्ड की तरफ से नई रिक्रूटमेंट आई है जो कि नाविक और यहाँ पे डोमेस्टिक ब्रांच के लिए है, ठीक है, नाविक और यांत्रिक के लिए है। देखिए इसमें डिटेल में हम बात करेंगे नाविक का मतलब क्या है और यांत्रिक का क्या यहाँ पे जो है मतलब बनता है, उसके बारे में बात करेंगे। कौन से पोस्ट के लिए आप लोग आवेदन करिएगा तो अच्छी रहेगी वो भी बताएंगे आपको, जॉब प्रोफाइल क्या रहेगी, प्रॉपर जानकारी आपको देने वाले हैं। आपकी ये जो वैकेंसी स्टार्ट जो हुई है वह चौदह चार जनवरी 2022 से लेके लास्ट डेट इसकी होगी चौदह जनवरी 2022। टोटल आपको दस दिनों का समय मिलेगा। हर साल इसी तरह का जो है वह समय दिया जाता है, ठीक है। टेंथ पास और ट्वेल्थ पास दोनों के लिए है, मेल कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात है और ध्यान रखिएगा, अलग अलग सभी में पोस्ट आपको मिल जाएंगे, तो आप लोग ध्यान रखिएगा। तो दोस्तों आगे बढ़ेंगे उससे पहले एक छोटी सी आप लोग से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर पहली बार आप चैनल पर विजिट कर कृपया करके सब्सक्राइब जरूर किया, क्योंकि आप सभी के लिए इसी तरह की खबर लेके आते रहते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, देते हैं तमाम जानकारी। तो आप दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ज्वाइन इंडियन कोस्ट गार्ड की जो है ministry of defence as a Navik general duty Navik domestic branch के लिए है, जो कि यांत्रिक two oblique two thousand twenty two की बैच की है। ये एप्लीकेशन बिल भी एक्सेप्टेड ऑनलाइन, ठीक है, ऑनलाइन फॉर्म जो है ये भरी जा रही है और इसकी लिंक एक्टिवेट हो चुकी है क्योंकि चार जनवरी से ही ये फॉर्म जो है वह भराना स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। और इसकी जो लास्ट डेट जैसा मैंने आपको बताया वीडियो के शुरू में ही चौदह जनवरी तक रहेगी। टोटल आपको दस दिनों का जो है वह समय मिलने वाला है, इसी के अंदर आप लोग को इस वैकेंसी के लिए आवेदन करना है। तो जैसे ही लिंक एक्टिवेट हो चुकी है अब जाके ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। अगर आप लोग ये सोच रहे होंगे कि लास्ट दिन यानी आठ को या नौ को या दस को ऐसे, यानी कि बारह या तेरह या चौदह ऐसे अगर अप्लाई करेंगे लास्ट समय में, तो आप लोग यहाँ पे फंस सकते हैं। आप लोग का यहाँ पे जो है इस साल का मौका भी गायब हो सकता है, क्योंकि जब एक बार ज़्यादा कैंडिडेट जो है वह वेबसाइट पे जाएंगे तो क्या होगा, वेबसाइट काम ही नहीं करेगा। ऐसा ही हर बार होता है और काफ़ी कैंडिडेट का छूट जाता है। इसीलिए आप लोग से रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो देखिए प्रॉपर, अगर आप लोग एलिजिबल हैं तो आप लोग क्या कीजिए, जाके अप्लाई कीजिए, ठीक है। ज़्यादा कुछ पैसे लगते नहीं है, प्रॉपर जानकारी आपको देने वाले हैं। देखिए इसमें तीन अलग अलग पोस्ट होंगे। पहले जो आपका यहाँ पे जनरल ड्यूटी एक होगा नाविक के लिए, नाविक और यांत्रिक की दो पोस्ट हैं, जिसमें नाविक में जो है एक जनरल ड्यूटी और एक डोमेस्टिक ब्रांच, ये दो पोस्ट आते हैं और एक जो है वह अलग यांत्रिक की पोस्ट आती है। तो प्रॉपर यहाँ पे ध्यान रखिए, जो यांत्रिक की पोस्ट है वह टेक्निकल क्षेत्र से है, टेक्निकल पोस्ट सारे हैं इसमें, ठीक है, जिसमें टेंथ पास वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। जनरल ड्यूटी में जो कैंडिडेट ट्वेल्थ कर रखे हैं मैथ और फिजिक्स से, वो कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। नाविक जो डोमेस्टिक ब्रांच है उसमें टेंथ पास वाले कोई भी कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो जनरल ड्यूटी में जनरल ड्यूटी आप लोग का नाम से ही पता चलता होगा कि यहाँ पे जनरल ड्यूटी करवाया जाएगा। डोमेस्टिक ब्रांच में क्या होता है कि उसमें जो अंदर की जो भी काम होती है वो करवाई जाती है, और यांत्रिक पोस्ट में जो भी टेक्निकल यहाँ पे काम होते हैं वो सारे आपसे करवाए जाएंगे, ठीक है।
ये चीज़ आप लोग को ध्यान रखना है। अगर आपके पास यांत्रिकी में अगर ट्वेल्थ की डिग्री नहीं है, यानी टेंथ की डिग्री नहीं है, तो आप ट्वेल्थ की डिग्री भी है तो आप आवेदन कर सकते हो, ठीक है। तो हालांकि जिसने भी टेंथ किया हुआ वही ट्वेल्थ भी किया होगा, लेकिन यहाँ पे और करके बताया गया है तो मैं इसलिए बता दे रहा हूँ। यहाँ पे आप लोग का इस विभाग में जो है वह जिन्होंने देख सकते हैं अगर डिप्लोमा किया होगा या आईटीआई किया होगा तो वो आवेदन कर सकते हैं यांत्रिक पोस्ट के लिए, जो आपका यहाँ पे दिया गया बॉक्स में, ठीक है। एज की अगर बात करें तो एज आप लोग का 18 से लेकर 22 साल तक रखा गया है। ये जनरल की एज मैं बता रहा हूँ, ठीक है। जनरल जितने भी कैंडिडेट हैं वो जो है 18 से लेकर 22 साल के बीच में ही आवेदन कर पाओगे। मेल कैंडिडेट के लिए केवल वैकेंसी है। अगर आप लोग एस सी एस टी से हैं तो आपको पाँच साल में पाँच साल की छूट मिलेगी और ओबीसी वालों के लिए तीन साल की। तो पाँच में बाईस में पाँच मिलाइएगा सत्ताईस होती है, तो ये जो है वह एस सी एस टी की छूट हो जाएगी अठारह से लेकर सत्ताईस साल तक। वहीं पे अगर अठारह से लेकर पच्चीस साल के बीच अगर किसी ओबीसी वाले कैंडिडेट का अगर डेट ऑफ बर्थ है तो आप लोग आवेदन कर पाओगे। यहाँ पे पोस्ट वाइज आप लोग का जो है वह वैकेंसी दिया गया है। जनरल ड्यूटी के लिए जनरल में जो है वह जनरल कैंडिडेट का एक सौ बारह है, ई डब्ल्यू एस के लिए अट्ठाईस है और ओबीसी के लिए बहत्तर है, एससी के लिए ग्यारह है, एस सी के लिए जो है वह सैंतीस है और एसटी के लिए ग्यारह है। टोटल दो सौ साठ पोस्ट आपको जनरल ड्यूटी के लिए ही केवल मिलती है। वहीं पे डोमेस्टिक ब्रांच की अगर बात करें तो आप लोग जो है बारह पोस्ट देख सकते हो, जनरल में ई डब्ल्यू एस के लिए दो है, ओबीसी के लिए नौ है। इसी तरह से आप लोग का पोस्ट है। यांत्रिक में मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल के लिए, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए ये अलग अलग पोस्ट आपके दिए गए हैं। अब बात आती है कौन सा पोस्ट आपको भरना चाहिए। देखिए जो नाविक की जनरल ड्यूटी वाली पोस्ट है, ठीक है, जीडी वाली, वो आप लोग जरूर भरिएगा अगर आप लोग एलिजिबल है तो, क्योंकि ये ट्वेल्थ पास है, ठीक है। और मैथ फिजिक्स बहुत ही कम कैंडिडेट के पास होते हैं, इसलिए बहुत ही कम इसमें वैकेंसी जाती है। इसमें फॉर्म जो है वो भराते हैं, कैंडिडेट जाते हैं इसके लिए। आप लोग का जो रिटन एग्जाम होगा वो देखिए किस तरह का होगा। नाविक डीबी के लिए जो डोमेस्टिक ब्रांच है उसके लिए सेक्शन ए में जो है यहाँ पे होगा और आप लोग से टोटल जो है पचास नंबर के यहाँ पे एग्जाम होगा, जिसमें आप लोग का जो डीबी है डोमेस्टिक ब्रांच के लिए सेक्शन वन में, इसमें आपको एक ही एग्जाम लिए जाएंगे, ठीक है। वहीं पे जो जीडी वाले पोस्ट है उसके लिए आप लोग का जो है एक तो पहला एग्जाम होगा ही पचास नंबर का, और प्लस में आपका जो है अलग से एक वैकें जो यहाँ पे एग्जाम लिया जाएगा सेकेंड में, तो दो आपका एग्जाम हो जाता है। तीसरा जो यांत्रिक इलेक्ट्रिकल के लिए अगर बात करें तो इसमें अलग-अलग जो है लिए जाएंगे, पहली एग्ज़ाम आप सभी के लिए जाएंगे और एक थर्ड यहाँ पे एग्ज़ाम और होता है। इसी तरह से आप यांत्रिक जो इलेक्ट्रॉनिक और इलेक्ट्रीशियन है उसमें भी देख सकते हो। पॉज करके वीडियो जरूर देखिएगा कितने नंबर के यहाँ पे एग्ज़ाम होंगे, किस सेक्शन में, वो चीज़ यहाँ पे दिया गया है। अगर आप लोग की जो है कमेंट आई तो मैं डिटेल वीडियो बना दूंगा आप लोग के लिए, क्योंकि ज़्यादा अगर यहाँ पे डिटेल बताऊंगा तो वीडियो लॉन्ग हो जाएगी, आप लोग जो है यहाँ पे वह भागने लगोगे फिर। तो ये हो गया। अब यहाँ पे फीस के बारे में दोस्तों बात कर लेते हैं। अब यहाँ पे फीस जो है वह दो सौ पचास रुपया लगते हैं। जो कैंडिडेट एस सी एस टी हैं तो उनको यहाँ पे बिल्कुल ही फ्री में आवेदन कर सकते हैं, उनको किसी तरह की चार्जेस यहाँ पे नहीं लगने वाले हैं।
दो सौ पचास रुपया जनरल, ठीक है, यू आर जो जनरल कैंडिडेट हैं और ओबीसी वाले कैंडिडेट हैं उनको लगने वाला है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। सैलरी भी अच्छी खासी मिलती है, सारा कुछ मैंने आपको बता दिया है। अगर और भी डिटेल में जानकारी आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिएगा। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।